हेलो गाइस, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि इंग्लैंड की क्रांति क्या है और हम जानेंगे कि इंग्लैंड की क्रांति क्यों हुई और इसके कारण और परिणाम के बारे में भी जानेंगे। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। इंग्लैंड की क्रांति स्टुअर्ट वंश के राजा जेम्स द्वितीय के शासनकाल में हुई। वह सोलह ईस्वी में इंग्लैंड के राज सिंहासन पर बैठा। उसकी क्रूर और धार्मिक और राजनीतिक नीतियों के कारण इंग्लैंड में सोलह ईस्वी में गौरवपूर्ण क्रांति घटित हुई। इसे रक्तहीन क्रांति या वैभवपूर्ण क्रांति भी कहा जाता है। अठारहवीं सदी तक विश्व में तीन प्रमुख क्रांतियां विभिन्न देशों में हुई। ये देश अवश्य अलग अलग थे, परंतु इन क्रांतियों का प्रभाव विश्व के सभी देशों पर पड़ा और इनके सकारात्मक परिणाम भी निकले। इन क्रांतियों में इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति सोलह सौ अठासी सब प्रथम घटित हुई या सबसे पहले हुई। इंग्लैंड की क्रांति ने अमेरिका में भी स्वतंत्रता प्राप्ति की मांग को बुलंद किया। अमेरिका में सांसद तथा जनता में तनाव का माहौल था, अतः अमेरिकी उपनिवेशों ने स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए संघर्ष किया। यही संघर्ष अमेरिकी क्रांति सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी कहलाता है। अमेरिकी क्रांति तथा इंग्लैंड की क्रांति सोलह सौ अट्ठासी के कारण ही यूरोप में क्रांति का दौर आरंभ हुआ। आगे फ्रांस में चर्च, कुलीन तथा शासक वर्ग के विरुद्ध श्रमिकों, कृषकों तथा बुद्धिजीवियों के द्वारा जो क्रांति हुई वह फ्रांसीसी क्रांति कहलाती है। परंतु सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी इंग्लैंड की क्रांति शांतिपूर्ण संपन्न हुई। इस क्रांति में इंग्लैंड की शासन व्यवस्था तथा इंग्लैंड का राजा बदला, पर कहीं खून का एक कतरा नहीं गिरा, जो इसकी महत्वपूर्ण विशेषता थी। दोस्तों हम देखेंगे कि जो इंग्लैंड की क्रांति थी वो क्यों हुई, इसके पीछे क्या रहस्य था। उसी रहस्य को हम पृष्ठभूमि या बैकग्राउंड कहते हैं कि इसके पीछे का हाथ क्या था जो इंग्लैंड की क्रांति हुई। आइए दोस्तों देखते हैं इसके रहस्य। इंग्लैंड के तत्कालिक शासक जेम्स द्वितीय की निरंकुशता तथा स्वेच्छाचारिता, यानी निर, निरंकुश, जिसके ऊपर कोई अंकुश ना हो, जिस पर कोई कोई बाउंडेशन ना हो, ऐसा शासक। और स्वेच्छाचारिता मतलब अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करना, चाहे अच्छा वो कार्य हो चाहे बेकार कार्य हो, कोई सा भी कार्य हो, वो अपनी मन से करना, मन मुताबिक करना, किसी की बात ना मानना, किसी के अनुपालन में रहना, इसे ही हम स्वेच्छाचारिता कहते हैं, स्वेच्छाचारिता कहते हैं। से तंग आकर जनता ने क्रांति का आह्वान किया। जेम्स द्वितीय को इंग्लैंड का शासक बनाने के बाद सुरक्षित वातावरण प्राप्त हुआ। विरोधी दल समाप्त हो चुका था। परिस्थितियां राजतंत्र के पक्ष में थीं। राजा के प्रति बिना विद्रोह आज्ञाकारिता का सिद्धांत स्वीकार किया जा चुका था। सांसद के अधिक सदस्य राजा के दैवीय अधिकार सिद्धांत का समर्थन करने वाले थे, लेकिन बाद में परिस्थितियां बदलने लगीं। क्रांति के लिए जेम्स द्वितीय ने स्वयं ही परिस्थितियां तैयार की। उसके अनुचित एवं अवैध कार्यों से सभी दलों के लोगों में तीव्र रोष और विरोध फैला। इंग्लैंड की जनता को विश्वास हो गया कि राजा अपनी स्वेच्छा से शासन करेगा। जेम्स द्वितीय ने राजा बना बनने के बाद कैथोलिक चर्च की शक्ति को बढ़ाना तथा कैथोलिक धर्म का प्रचार प्रसार करना शुरू किया। उसने विश्वविद्यालयों तथा सरकारी नौकरियों के महत्वपूर्ण पदों पर कैथोलिकों को रखा। उसने न्यायालय में अपने विश्वास पात्र न्यायाधीशों को रहने दिया, क्योंकि वह टेस्ट एक्ट को ख़त्म करना चाहता था। इंग्लैंड की जनता काफ़ी समय तक उसके तानाशाही शासन को इस प्रकार बर्दाश्त करती रही कि उसकी मृत्यु के बाद कैथोलिक शासन का अंत होगा। परंतु जून 1688 में जेम्स की दूसरी कैथोलिक पत्नी ने एक पुत्र को जन्म दिया। जनता को विश्वास हो गया कि अब जेम्स की नीतियां उसकी मृत्यु के उपरांत भी चलती रहेंगी। इस आशंका ने इंग्लैंड की जनता को क्रांति के लिए प्रेरित किया। दोस्तों, जेम्स की एक पहली पत्नी थी और दूसरी पत्नी थी, उसने दो विवाह किए थे। पहले से उसकी एक लड़की जन्मी थी जिसका नाम मेरी था, उसका पति विलियम था जो हॉलैंड में रहता था। क्योंकि दूसरी वाली उसने पत्नी की उसके एक लड़के का जन्म हुआ और वो कैथोलिक धर्म की थी, इसलिए लोग सोच रहे थे कि जब इसके लड़का हुआ है तो ये भी अत्याचार करेगा, इंग्लैंड की जनता पर राजा बनेगा इसका लड़का। तो दोस्तों आगे देख लेते हैं 1688 ईस्वी की गौरवपूर्ण क्रांति। जेम्स द्वितीय के शासनकाल में विभिन्न घटनाएं घटित हुईं जिन्होंने क्रांति को अवश्यभावी बना दिया, यानी जिसने ये क्रांति करवा दी। ये घटनाएं निम्नलिखित हैं। जेम्स द्वितीय के पुत्र का जन्म। सबसे पहला यही कारण था कि जेम्स द्वितीय का जो पुत्र हुआ, इसके कारण इंग्लैंड के लोगों ने क्रांति शुरू कर दी। जेम्स की पहली पत्नी को केवल एक पुत्री थी, वह प्रोटेस्टेंट धर्म को मानती थी। उसका विवाह ऑरेंज हॉलैंड के राजकुमार विलियम से हुआ। वह भी प्रोटेस्टेंट मतावलंबी था। इंग्लैंड की जनता का विश्वास था कि वह इंग्लैंड पर शासन करेगी, इसलिए वे जेम्स के अनुचित और अनाचरणपूर्ण कृत्यों को सहते रहे। जेम्स की दूसरी पत्नी कैथोलिक थी। जून अठारह सोलह सौ अट्ठासी में उसने एक पुत्र को जन्म दिया, जो जनता में धारणा बनी कि उसके पुत्र की शिक्षा तथा लालन पालन कैथोलिक धर्म के अनुसार ही होगा। जनता में भय था और आतंक फैल गया, क्योंकि उसका मानना था कि जेम्स की मृत्यु के बाद उसकी दूसरी पत्नी का कैथोलिक पुत्र ही राजा बनेगा। लोग डरने लगे थे कि उसकी दो दूसरी पत्नी है, उसका लड़का ही शासक बनेगा, वो भी हम लोगों पर अत्याचार करेगा। दोस्तों, यही कारण थे गौरवपूर्ण क्रांति होने के। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अधिक से अधिक शेयर करें, बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे।